Hello and welcome to Nimbus IAS. तो आज के editorial and opinion page analysis में आपका स्वागत है। So editorial and opinion page as you know is very important, ठीक है। इसमें जो न्यूज़ में जो हुआ है उसमें जो इंपॉर्टेंट चीज़ें होती है उसका ओपिनियन होता है। तो it gives us, it highlights the most important news, ठीक है। तो उसको वो बता देता है वहाँ पे, उसका थोड़ा सा बैकग्राउंड मिल जाता है और थोड़ी क्यूज मिल जाती है कि हम उसको कैसे प्रीलिम्स और मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से टारगेट करें। Now today I have three topics. तो हम बेसिकली यही टारगेट करेंगे कि तीन टॉपिक्स हम करें। तो बहुत सारे ऐसे होते हैं जो रिपीट होते रहते हैं and at the same time उसके रेलेवेंस नहीं होती है। जैसे आज यूक्रेन पे तीन चार थे, यहाँ पे एक क्रिकेट टीम के ऊपर था, तो that we will just put it aside. Now today we have three topics. So one is about the Ukraine crisis and it says counting the costs. So कौन सी कॉस्ट? तो कॉस्ट जो हम बात कर रहे हैं basically the cost of sanctions, ठीक है। तो सैंक्शंस की जो पॉलिसी है उसके प्रोज एंड कॉन्स पे आज का ये एडिटोरियल बात करता है। सेकंड आता है रिपोर्टिंग साइबर अटैक्स। तो regulation with reference to cyber attacks, उसके बारे में यहाँ पे हमारे पास एक आर्टिकल है। अब ये रेगुलेशन के बारे में बात कर रहा है तो मैं इसको थोड़ा सा और एक्स्ट्रापोलेट कर रहा हूँ कि भाई और क्या डायमेंशंस हो सकते हैं टुवर्ड्स साइबर अटैक, ठीक है। तो उसको और क्योंकि मेंस में every year question is being asked, literally every year, तो 2015 में आया, 17, 18, 19, 20, 21 में, ठीक है। तो इसको थोड़ा सा और एक्स्ट्रापोलेट करेंगे given the importance of this topic. And then there is this new concept Finlandization, ठीक है। तो फिनलैंडाइजेशन पे मैं आपको एक क्वेश्चन भी दे दूंगा प्रैक्टिस करने के लिए, आज नहीं है पर this is a new concept, तो शायद हम इस और और इसको आगे हमें इसको देखना पड़ेगा। तो ये तीन टॉपिक्स है जिसको हम कवर कर रहे हैं। So let's get with, uh, get started with the first this thing, that is cutting the cost. तो आपको पता होगा अभी obviously Ukraine has been attacked by Russia, ठीक है। अब no country wants to engage, कोई कंट्री इस पे डायरेक्टली इससे लड़ाई नहीं करना चाहती बिकॉज रशिया का एक तो पहली बात ये जो यूक्रेन है उसका बैकयार्ड है, तो यहाँ पे रशिया को बहुत एडवांटेज है। आप देख लीजिए कैसे उसको अटैक किया है, नॉर्थ से, साउथ से, ईस्ट से, यहाँ से, हर डायरेक्शन से उसको अटैक किया है। तो ये यहाँ पे रशिया को बहुत एडवांटेज है, कोई कंट्री इसमें घुसना नहीं चाहती, डायरेक्टली सपोर्ट दे रहे हैं पर घुसना नहीं चाहते, तो ये है। दूसरी बात है, रशिया ने बोला कि भाई हम न्यूक्लियर वेपन्स मोबिलाइज कर देंगे अगर किसी ने अटैक किया तो, तो ये तो न्यूक्लियर वॉर हो जाएगा, तो बड़ी खतरनाक सिचुएशन है। तो इसके चलते given the realities and being pragmatic over here, जो वर्ल्ड है वो led by United States of America, वो बोल रहे हैं हम सैंक्शंस इंपोज कर देंगे रशिया के ऊपर। अब सैंक्शन का क्या मतलब हुआ? सैंक्शन का मतलब हुआ हम रशिया को आइसोलेट कर देंगे इकोनॉमिकली, कोई कोई कंट्री इसके साथ ट्रेड नहीं कर सकती। अगर रशिया को कोई पैसा कोई दूसरे देश में पड़ा हुआ है वो ब्लॉक हो जाएगा, ठीक है। रशिया जो ऑयल और गैस बेचता है जिससे उसको काफ़ी मुनाफा होता है वो भी नहीं बेच सकता।
तो उस पर सैंक्शन लगा दिया जा रहा है। और अभी बात कर रहे हैं कि सैंक्शन को और स्ट्रॉन्ग करने के लिए जो ग्लोबल बैंकिंग सिस्टम होता है, जो इंटर बैंक, इंटर, इंटरनेशनल जो उनके ट्रांजैक्शंस होती है, वो होती है एक स्विफ्ट मैकेनिज्म के थ्रू। ठीक है, I will discuss this more later, पर एक स्विफ्ट सिस्टम होता है, आप बस इतना जान लीजिए कि स्विफ्ट सिस्टम होता है, तो उससे भी इसका एक्सेस बंद कर रहे हैं। तो बेसिकली और स्ट्रॉन्ग इस पे एक सैंक्शन यहाँ पे लगा दिया जा रहा है। अब रशिया पे तो ऑब्वियसली इसका कॉस्ट है, रशिया पे इसका कॉस्ट है, उसकी करेंसी जो है वो टम्बल हो गई, उसकी डेप्रिशिएट हो रही है। मतलब अगर करेंसी डेप्रिशिएट हो रही है मतलब आपको और पैसे रशियन को और रशियन व्यक्ति को और पैसे खर्चने पड़ेंगे कोई चीज़ को खरीदने के लिए। तो नेचुरली इससे उसकी इकॉनमी अफेक्ट हो रही है, इसके उसका इन्फ्लेशन इंक्रीज हो रहा है। ठीक है, तो थर्टी परसेंट डेप्रिशिएट हो गए, बहुत बड़ा नंबर है ये। नॉर्मली दो तीन परसेंट होता है और उसमें भी हम पैनिक कर जाते हैं, यहाँ पे तीस परसेंट एक दिन में ही हो गया। नेचुरली इन्फ्लेशन भी बढ़ेगा यहाँ पे। वहाँ पे डर बैठा हुआ है कि हमारा बैंकिंग सिस्टम कोलैप्स हो जाएगा, तो यहाँ पे एक बात कर रहे हैं कि रशिया का लार्जेस्ट लेंडर, सबसे बड़ा बैंक, उसके कुछ पैसे यूरोप के अंदर पड़े हुए थे, वो फ्रीज हो गए यहाँ पे। फिर जो रशिया का जो सेंट्रल बैंक है, जैसे हमारा रिजर्व बैंक होता है, तो हर एक कंट्री का एक फेडरल बैंक या सेंट्रल बैंक होता है, तो उसका जो फॉरेन रिजर्व्स है अब वो यूजेबल नहीं रहेगा अगर सैंक्शन हो गया। और ये जो फॉरेन रिजर्व है जो sixty six thirty billion dollars का है, ये ऑब्वियसली जो ट्रूप्स है उनको सैलरी वगैरह देने में काम आता, तो ये भी फ्रीज हो गया। तो एक प्रेशर लगाया जा रहा है यहाँ पे, आइसोलेट करने की कोशिश करी जा रही है, और इससे रशिया पे इकोनॉमिक इफेक्ट दिखना शुरू भी हो गया। पर इसके चलते ये सिर्फ रशिया को प्रभाव नहीं कर रहा, ये पूरे वर्ल्ड को अफेक्ट कर सकता है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे बात कर रहे हैं कि जैसे रशियंस का पैसा यूरोप, मतलब यूरोप या यूएस वगैरह में पड़ा हुआ है वो बंद हो गया, वैसे ही बाकी लोगों ने भी, यूरोप और बाकी कंट्रीज ने भी अपना पैसा रशिया में डाल रखा था। रशिया में उनके कोई इंटरेस्ट है जैसे कि ऑयल एंड गैस, तो वो पैसा वहां फंसा हुआ है, उनका भी पैसा फंसा है। ठीक है, तो इट गोज बोथ वेज। तो एक बात तो ये हो गई। दूसरी बात है कि अगर आप ऑयल एंड गैस पे अटैक कर रहे हैं कि रशिया से ऑयल एंड गैस को बंद कर देंगे, उन पर प्रेशर आएगा, तो ऑयल एंड गैस से ये भी होगा कि जो ओवरऑल सप्लाई ऑफ ऑयल है वो गिर जाएगी। तो यूरोप में ऑलरेडी गैस प्राइसेस बढ़ गई है, वर्ल्ड में जो ब्रेंट क्रूड है, जो बेसिक इंडिकेटर है ऑफ ऑयल प्राइसेस, वो एक सौ पाँच डॉलर पर बैरल चला गया। यहाँ पे एक सौ डॉलर लिखा है पर एक सौ पाँच चला गया वो। ठीक है, तो बढ़ रहा है। अभी आया था, अभी अभी न्यूज़ में आया था कि एलपीजी की प्राइसेस है एक सौ पाँच रुपये से एक झटके में बढ़ गई। तो it is affecting the entire world, और इसकी वजह से पूरे कंट्री में इन्फ्लेशन होगा। और आप सोचिए अगर हमारा सत्तर या साठ डॉलर प्रति बैरल पे अगर हमारा पेट्रोल सौ रुपये से ऊपर क्रॉस कर रहा था, तो सौ डॉलर प्रति बैरल, ठीक है, साठ से अगर सौ पे चला जाएगा तो कितना महंगा हो जाएगा।
तो it is going to affect, it is going to affect the government's revenue also. Fiscal space जो होती है गवर्नमेंट के जो रेवेन्यू कलेक्ट करने की, जो टैक्स से पैसा आता है उसको ऑयल से, वो भी उसका कम हो जाएगा। तो ये बात हो रही है। और सबसे जो खतरनाक बात है आजकल की पैंडमिक की वजह से जो इकोनॉमी में दबाव पड़ रखा है, जो स्लो डाउन रिसेशन आ रखा है, तो इसको रिवाइव करने के लिए हम चाहते हैं कि थोड़ी इन्फ्लेशन कम हो, हम चाहते हैं और पैसा मार्केट में डाला जाए, सप्लाई बढ़ाई जाए, पर ये अलाउ नहीं करेगा उसको। ठीक है, तो ये एक ऐसी सिचुएशन आ गई है। तो इसके चलते ये सिंपल से बात कर दी एडिटोरियल में कि भाई आप नेगोशिएशन करिए और ये सब बंद करिए, क्योंकि ये it is a loss situation for everybody. ठीक है, तो ये पर यहाँ पे एक ये एक यूनिलैटरल एक्शन है, अगर ये भी नहीं करेंगे तो फिर करेंगे क्या। चलिए, पेपर में लिखना आसान होता है एक्चुअली, खुद करना मुश्किल होता है। अच्छा, अब आते हैं स्विफ्ट के ऊपर। तो स्विफ्ट सिस्टम क्या होता है? तो स्विफ्ट इज बेसिकली अगर आपको किसी को एक बैंक की ब्रांच से इंटरनेशनली पैसे ट्रांसफ़र करने हैं, कोई भी कंट्री मान लीजिए आपको, तो आपको पैसे ट्रांसफ़र करने हैं, ऑब्वियसली सीधा सीधा पैसा तो नहीं आएगा, आप तो पैसे डालते हैं और दूसरे व्यक्ति को साइमल्टेनियसली पैसे मिल जाते हैं, पर ऐसा तो नहीं हो सकता ना कि एकदम से पैसे चले गए। तो होता क्या है कि स्विफ्ट सिस्टम से जो बैंक ब्रांचेस है वो they are connected by the SWIFT system. तो ये एक इंस्टेंट मैसेज जाता है, एक सिक्योर लाइन ऑफ कम्युनिकेशन है जो बोलती है कि we have received money and we will give you money. ठीक है, तो पहले तो सिर्फ मैसेज आता है और ये उस पैसे के जो इनके पास पैसे पड़े हुए थे वो आपको दे देते हैं या जिस किसी को भी दे देते हैं। बाद में पैसा इधर उधर जाके अल्टीमेटली आपको उस ब्रांच में चला जाता है। ठीक है, इस ब्रांच में गया था तो इस ब्रांच से जाएगा, पर ऑब्वियसली थ्रू अ चैनल। तो ये सिस्टम को बोलते हैं स्विफ्ट। और स्विफ्ट अगर आप ध्यान दीजिए, इसमें मनी ट्रांसफर नहीं हो रहा है, it is only transfer of information, it is a messaging system. और इसका फुल फॉर्म है society for world wide interbank financial telecommunication. अब यहां पे भी देख लीजिए, वो फाइनेंशियल ट्रांसफर नहीं बोला, टेलीकम्युनिकेशन बोला है। Now this is based in Belgium. ठीक है, और ये बेल्जियम में है और ऐसा कोई नहीं है कि किसी कंट्री स्पेसिफिक ने बनाया है, it is created by a consortium of different different countries. ठीक है, तो एक पार्टनरशिप के साथ बनाया गया और इसका बेसिक ये रीजन ये था कि ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि पूरे इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन इसके थ्रू हो रही है, तो इस पर कोई भी एक कंट्री का दबाव नहीं होना चाहिए, कंट्रोल नहीं होना चाहिए, डोमिनेंस नहीं होनी चाहिए। तो इसके चलते it was created by a via partnership. Next article पे आते हैं। Now this is about cyber security and data protection. ठीक है, तो ये आपका नेक्स्ट है। I basically read the heading because वो मेरे को स्पेस थोड़ी अच्छी मिल जाती है इसमें। Reporting cyber attacks, yes.
तो बेसिकली हमारे पास एक डेटा प्रोटेक्शन बिल है, तो उसके चलते एक नई रेगुलेशन आने वाली है। By the way data protection bill भी आपका मेंस में आया था 2018 में। अच्छा, इसके चलते एक रेगुलेशन आने वाली है। वी एक्सपेक्ट कि जो मिनिस्टर ऑफ स्टेट है राजीव चंद्रशेखर, वो इसको अनाउंस करेंगे। और वो क्या है, ये जो रेगुलेशन बोलती है कि जो प्राइवेट एंटिटीज़ है या जो डेटा फ्यूडिशरीज है, जो आपका डेटा लेती है, आपका स्टोर करती है और उसको यूज़ करती है, ठीक है, फेसबुक वगैरह वही तो है डेटा फ्यूडिशरी। तो वो लोग अपना डेटा जो है वो रेगुलेट कर रहे हैं। तो मान लीजिए उनके डेटे पे, डाटा पे प्रभाव हुआ, कोई अटैक हुआ, यहाँ पे प्रहार हुआ, ठीक है, तो in that case they will have to disclose कि भाई हमारे सिस्टम को अटैक किया गया है, हमारा डेटा लीक हुआ है, डेटा पे अटैक किया गया है, एक साइबर क्राइम यहाँ पे हुआ है। तो they have to disclose, they have to report. किसको रिपोर्ट करेंगे? CERT, तो कंप्यूटर इमरजेंसी रिस्पॉन्स टीम। तो this was a system that was created in 2008 और इसका बेसिक पर्पस है कि कंट्री में कोई भी इमरजेंसी होती है with reference to cyber attacks, cyber crime, तो वो उसको इन्वेस्टिगेट करते हैं, उस पर एक्शन लेते हैं। तो इससे क्या होगा, डिस्क्लोज करने से इट विल अलर्ट, और ये अलर्ट करते कि बाकी लोगों को अलर्ट करते कि भाई ध्यान रहना, ध्यान रखना है। दूसरी बात है कि करेक्टिव मेजर्स या क्यूरेटिव मेजर्स लिए जा सकते हैं, ठीक है। तो ये बेसिक यहाँ पे ये फ्रेमवर्क बताता है। तो अब इसके चलते अब हम थोड़ा और इसको कर देते हैं। अगर ये आपको रिपोर्ट करना है यहाँ पे, अगर आपको ये बताना है, अब कोई कंपनी खुद से तो नहीं बताएगी कि हमारे कंट्री, हमारी कंपनी में साइबर अटैक हुआ है, साइबर क्राइम, क्योंकि अगर वो खुद से बताती है तो उससे क्या होता है, खुद से बताती है तो अगर कोई बोले आपका, आप जिस बैंक में अपने पैसे डाल रखे हैं, आपने डेटा दे रखा है, उसका डेटा उड़ गया, पैसा उड़ गया, आप इन्वेस्ट करेंगे कि इतने लोग हमारे इफेक्ट हो गए, आप बोलेंगे हमें पैसे वापस दीजिए, या फिर उसकी जो शेयर वैल्यू है वो गिर जाएगी। तो no company wants to disclose this. तो इसको क्या करना चाहिए, ऑब्वियसली नहीं बताएंगे। तो इसको हमें, ये रेगुलेशन है, इसको इन्फोर्स करने के लिए एक मैकेनिज्म बनाने की ज़रूरत है, हमें इन्फोर्समेंट करने की ज़रूरत है। और इन्फोर्समेंट कैसे होगा? बाय साइबर सिक्योरिटी ऑडिट्स। तो हमें पीरियोडिक साइबर सिक्योरिटी ऑडिट्स रखने पड़ेंगे, ठीक है। तो ऑडिट्स हमें करने की आवश्यकता है, और ऑडिट करने के लिए हमें कैपेसिटी होने चाहिए, हमारे पास वर्कफोर्स होनी चाहिए जो ये चीज़ों को इन्फोर्स कर सके, ठीक है। तो ये बेसिक यहाँ पे इसका टास्क है। बियॉन्ड दिस वो बोल रहे हैं कि हमें कुछ सेट ऑफ स्टैंडर्ड्स बना देने चाहिए जो साइबर सिक्योरिटी के रेफरेंस में है, कुछ स्टैंडर्ड्स, कुछ रेगुलेशन डिफाइन करने चाहिए कि वो कंपनीज को इसमें कंप्लाई करना है। और इन स्टैंडर्ड्स को कि वो कंपनी कंप्लाई कर रही है या नहीं, हमें लेबोरेटरी चाहिए होगी, ठीक है। हर चीज़ की लेबोरेटरी होती है आपकी टेस्टिंग, ये स्टील स्ट्रॉन्ग है नहीं है, ये फ़ोन का जो ग्लास है स्ट्रॉन्ग है नहीं है, वो लैब में जाके टेस्ट होता है और कहाँ होता है। तो उसके लिए हमारे पास कॉमन क्राइटेरिया टेस्टिंग लेबोरेटरीज होनी चाहिए। तो बेसिक बात यहाँ पे ये है।
आपको एज सच कोई कुछ नहीं पूछने वाला है इसके बारे में, बट येस आपको इतना पता होना चाहिए कि आपको थोड़ा सा आइडिया लग जाता है कि ये कुछ चीज़ें हैं with reference to cyber attacks. एक ब्रॉड बेस्ड क्वेश्चन आपके पास आएगा, जैसे कि ये वाला है, discuss the potential threats of cyber attack and the security framework to prevent it. वहां पे एक पॉइंट यहाँ पे ये हो सकता है। अच्छा, अब ये जो आपका क्वेश्चन आ ही गया यहाँ पे, तो थोड़ा सा तो देखिए, अगर आपकी पोटेंशियल थ्रेट्स क्या है, पोटेंशियल थ्रेट्स हमारी कंट्री में आप कोई फैक्ट से बता सकते हैं। अभी बताया था कि पिछले साल के कंपैरिजन में थर्टी परसेंट ज़्यादा साइबर अटैक्स हुए हैं, ठीक है। तो एक ये हो गया आपके पास, कोई फैक्ट दे सकते हैं आप, कोई भी फैक्ट बता सकते हैं आप। ये बता सकते हैं कि हमारी क-, इसको इसके बियॉन्ड बोल सकते हैं कि हमारा जो साइबर इंफ्रा है वो वीक है, ठीक है, देर आर प्रॉब्लम्स, हमारे पास एक डेडिकेटेड लॉ नहीं है, रेगुलेशन नहीं है for this purpose. Data protection भी एक्ट नहीं बोला हमने, डेटा प्रोटेक्शन बिल बोला, मतलब एक रेगुलेटरी फ्रेमवर्क हमारा अभी वीक है यहाँ पे, ठीक है। फर्दर आजकल और और डिजिटलाइजेशन हो रहा है, हमारा जो क्रिटिकल इंफ्रा है जो बहुत इंपॉर्टेंट होता है किसी भी देश के लिए, अब क्रिटिकल इंफ्रा आपका बैंकिंग सिस्टम हो सकता है क्योंकि वो क्रिटिकल है हमारी कंट्री के लिए, वो ऑब्वियसली वो सब आईटी बेस्ड हो रहा है आजकल। ट्रांसपोर्टेशन हो गया, जो रोडवेज से भी जा रहे हो वो भी डिजिटलाइज हो गया, आपका लाइसेंस, आपका लाइसेंस, वो सीसीटीवी जो लगे होते हैं ऊपर आपके, फिर आपके वो जो आ, क्या बोलते हैं सिग्नल्स वगैरह होते हैं, तो अगर सिग्नलिंग सिस्टम कोई उसको हैक कर दे और एक्सीडेंट हो जाएगा फिर तो रेल हो गया, ठीक है। तो सब डिजिटल पे आ रहा है यहाँ पे, क्रिटिकल इंफ्रा पर्टिकुलरली। और गिवन आर अभी आप एक और एक चीज़ ले सकते हैं कि जो हमारे जो मोबाइल्स है, लैपटॉप्स है, आपका जो इंफ्रा बन रहा है फाइव जी के लिए वो भी चाइना से आ रहा है। So an other country can also use this to sabotage your country. अब साइबर अटैक्स एक्चुअली दो तरह के होते हैं। साइबर अटैक्स आपके एक तो होता है किसी का स्पाइंग करने के लिए, एस्पियोनेज, और दूसरा होता है सैबोटाज करने के लिए, ठीक है। तो एस्पियोनेज जैसे पेगासस का हो गया कि आपके मोबाइल फ़ोन में जो भी है वो सब वो रीड कर सकता है, आपको देख सकता है, वो सब चीज़ें। और सैबोटाज मतलब डिस्ट्रॉय करना किसी को, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं। अब इसके लिए फ्रेमवर्क क्या है, हमारे पास साइबर सिक्योरिटी पॉलिसी है ट्वेंटी थर्टीन, जो एक पूरा एक ग्राउंड वर्क बताती है कि हम हमारी कंट्री ये चाहती है साइबर सिक्योरिटी के लिए, हमारे पास इतने मैन पावर होना चाहिए, हमारे पास ये संस्था है सी ई आर टी जो इसको डील करेगी। फिर एक बात करती है कि हमारे पास एक संस्था होनी चाहिए national critical information infrastructure protection centre, तो जो भी जो डेटा वाली चीज़ें हैं उसको प्रोटेक्ट करने के लिए एक संस्था बनाई जानी चाहिए, ठीक है। तो ये सब चीज़ों पे एक रोड मैप ये पॉलिसी देती है। अब एक नई पॉलिसी आने वाली है national cyber security cyber security strategy, ठीक है। हर साल बोलते हैं ड्राफ्ट पेपर आया, ट्वेंटी ट्वेंटी हो गया, ट्वेंटी ट्वेंटी वन हो गया, अब ट्वेंटी ट्वेंटी टू चल रहा है। बाकी ये कुछ इनिशिएटिव्स है आपके लिए मैंने थोड़ा सा रखा है, आप इसको मार्क थोड़ा सा रीड कर सकते हैं, ठीक है। So this will help you with your pre also, mains also.
Now coming on to the Finlandization. ये मेरे को एक कॉन्सेप्ट लगा, एक इमर्जिंग कॉन्सेप्ट है। I have not framed a question as yet, एक नया ही, एकदम नई चीज़ है, तो इसको हम थोड़ा सा यहाँ पे देखेंगे and I definitely share it. जब हम आईआर के क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे शाम को सात बजे, तब हम आपको ये share, I will give you a question. Now let us see what is Finlandization. तो Finlandization is basically with reference to Ukraine की वजह से बात हुई है कि ये जो यूक्रेन है वो रशिया की बात नहीं मान रहा था, ठीक है, तो ये बात नहीं मान रहा था इसलिए रशिया ने अटैक कर दिया यहाँ पे। यही बात थी ना बेसिकली कि वो नाटो में जाना चाहता है, रशिया को खतरा लग रहा था, तो एक वैसे भी बहाना ढूंढ रहे थे तो अटैक कर दिया। अब इसके चलते हम थोड़ा पास में जा रहे हैं and we are going to nineteen fifties, the cold war era, when Finland was there. Finland and Russia, ये स्कैंडिनेवियन कंट्रीज है या नॉर्डिक लिखा है वैसे, ये नॉर्डिक है बेसिकली रीजन, ओके। तो फिनलैंड ने बोला कि देखिए आप हमको अटैक मत कीजिए प्लीज़, आप अटैक करेंगे क्या, हम क्या, हम क्या करेंगे आपसे। तो कहते हैं ठीक है भाई आप ऐसा कीजिए, आप हमारी बात मानते रहिए, जैसा आप चाह, हाँ, कहते जैसा हम चाहते हैं वैसा करते रहिए, हम आपको कुछ नहीं बोलेंगे। कहते ठीक है। क्या बातें थी, नाटो में नहीं करेंगे, ठीक है, डेमोक्रेसी वगैरह वो सब नहीं करेंगे हम लोग, तो सब बढ़िया चलता रहेगा, और ऐसा चलता रहा। तो it is basically a smaller country bowing, a smaller power bows down in front of a larger power to safeguard it, safeguard its titular independence, ठीक है। तो ये बेसिकली इसका मतलब है फिनलैंडाइजेशन की छोटी कंट्री मान जाए, बड़ी कंट्री से बात करें कि भाई आप आपका जो कंसर्न है हम देख लेंगे, पर आप हमें बस अनेक्स मत कीजिए, हम पे आप इन्वेड मत कीजिए। तो मोर और लेस ये अग्रीमेंट चलती रही। By the way Finland is still not a member of NATO, वहाँ पे बात हो रही है पर अभी तक नहीं आई, चेक दिस, ओके। तो एक बार एक इंसिडेंट हुआ कि एक night frost, frost crisis basically बता रहा है कि जो रशियंस है वो उन्होंने इन्वेड तो नहीं किया पर डोमेस्टिक पॉलिटिक्स में कभी ना कभी हाथ पैर मार देते थे वहाँ पे, ठीक है, तो ये करते थे। तो यहाँ पे नाइट फ्रॉस्ट क्राइसिस एक इंसिडेंट हुआ था जहाँ पे मॉस्को ने बोला कि कोई एक नया बंदा प्राइम मिनिस्टर आना, आ रहा था, तो उनको कंफर्ट, कंफर्ट नहीं था उनसे, तो उनको प्राइम मिनिस्टर बनने से रोकने के लिए ये इशू हुआ था। अब बात करते हैं कि फिनलैंडाइजेशन की रेलेवेंस आज की डेट में। आज हमारे पास एक तो यू, यू, रशिया की बात हो जाती है, ठीक है, तो रशिया के बारे में बात हो जाती है, पर आज के जो पॉलिटिक्स है वो थोड़ी चेंज हो गई, ठीक है। We have Russia, we have China. एक चाइना एक असेंडिंग पावर है। रशिया जो यूएसएसआर थी और जो आज भी रशिया है वो चाहती थी कि भाई जैसा है वैसा रहे, हमें कोई खतरा ना हो। चाइना कहती है कि भाई हमें और और राइज करना है, हमारी जो ये टेरिटरी चले गई, ताइवान चला गया, साउथ चाइना सी चला गया, जो हमारा लेक होता था, हमको ये वापस अपने अंदर रखना है। इंडिया के, के कंटेक्स्ट में तिब्बत हो गया, ठीक है, तो, तो अरुणाचल और वो जो, अ, लद्दाख वाला रीजन है, ये सब हमको चाहिए, ठीक है। तो it is a revisionist power, यहाँ पे रिवांशनिस्ट पावर यहाँ पे एक्सप्रेशन यूज किया है। लेट मी जस्ट I can't see it, revisionist, ठीक है, तो ये टर्म यहाँ पे यूज़ किया गया है। तो चाइना के कंटेक्स्ट में हम इसको देख रहे हैं यहाँ पे। तो ये बेसिकली स्पेकुलेट कर रहा है कि आज की जो जियोपॉलिटिक्स है वो थोड़ी चेंज हो गई है और ये नाइनटीन फिफ्टीज़ के टाइम से अलग है। अब अगर हम चाइना के बारे में बात करें, हमें तो चाइना से ज़्यादा खतरा है, ठीक है। तो एक तो हमारी जो टेरिटरीज है उस पर ये नज़र लगा के बैठे हैं, अब क्या हम उनकी बातें मानते रहे यहाँ पे? अब अगर हम चाइना, चाइना के रेफरेंस में देखें, चाइना है उल्टा सी, ठीक है, यहाँ पे साउथ चाइना सी हो गया, यहाँ पे आपकी एशियन कंट्रीज हो गई, वो उनको उनसे खतरा है, यहाँ पे आइलैंड्स के रेफरेंस में डिस्प्यूट चल रहा है, सी के रेफरेंस में डिस्प्यूट चल रहा है, ताइवान को भी खतरा है यहाँ पे। तो क्या ताइवान अगर चाइना की बात मान लेगा या फिनलैंडाइजेशन हो जाता है, क्या चाइना उसको छोड़ देगा? बेसिक बात ये है। और क्या अगर ताइवान, अगर चाइ-, मतलब चाइना इसको अटैक भी कर देता है, तो क्या यूएस जैसी पावर जो बोलती रहती है कि we will step up, we will step in into this issue, क्या यूएस सच्ची में करेगा? नाटो यूक्रेन के केस में तो किया नहीं। एंड बेसिक रीज़न ये है कि वो खुद एक कोलैटरल डैमेज नहीं चाहते, इतनी बड़ी कंट्री से पंगा नहीं लेना चाहते। और दूसरी बात है nuclear weapons. So we have to think in this context, ठीक है। तो यही बात कर रहे हैं कि is the Finlandization of Ukraine या फिनलैंडाइजेशन, अगर मैं इसी कॉन्सेप्ट को थोड़ा और एलाबोरेट कर लूँ, क्या ये आज की डेट में रेलेवेंट है या नहीं है, ठीक है। तो ये एक सिनेरियोज बता रहे हैं, रेलेवेंस पे एक्चुअली इसने बात नहीं करी है, यहाँ पे बोल तो रहा है पर उसके बारे में यहाँ पे बात नहीं करी है, और क्या करना चाहिए ये भी बात नहीं करी है। But yes we can relate to the issue of Taiwan, ठीक है, ताइवान, साउथ चाइना सी, उस कंटेक्स्ट में बात कर सकते हैं और उनको कैसे डील करना चाहिए इस सिचुएशन के साथ। And what we feel is कि China being an revisionist power जो पास्ट को देख रही है और वो कह रहे हैं कि ये हमारी टेरिटरी होनी चाहिए, वो ऐसी बातें मानेंगे भी नहीं, ठीक है। So in this light there is a requirement कि ये सारी कंट्रीज जो अफेक्टेड कंट्रीज है, they take a middle path, ठीक है, मिडिल पाथ नॉट बुद्धा वाला, they take a middle path over here and they use their diplomatic options, negotiate, not to offend with the major power, but at the same time, don't be so weak also that you are not able to stop the aggressor countries. आप डिप्लोमेसी या कोई भी तरीके से आप अपने आप को सिक्योर कर सके। तो मेरे हिसाब से ये इसका एक कंक्लूजन होना चाहिए था। Right this, right then. So this basically concludes our analysis of editorials and opinion. Right, so this is it from my side. So thank you for streaming in to Nimbus IAS with me, Shubhashish Singh Rehal. Bye bye, take care and all the best.